प्रदान मंत्री जी को अनुरोद करता हूँ कि वे श्रद्धान जली पर दो शब्द कहें सोक संतप्त सभी देश वास्यों और उपस्थित महनुभाव हटल जी हमारे बीच नहीं है जीवन कितना लंबा हो यह हमारे हाथ में नहीं है लेकिन जीवन कैसा हो यह हमारे हाथ में है और अटल जी ने यह जी करके दिखाया कि जीवन कैसा हो क्यों हो किसके लिए हो कैसे हो और जीवन सच्चे अर्थ में वो ही जी सकता है जो पल को जीना जानता है और पल पल को जिसने जी करके जिंदगी को समारा सजाया और जन सामान्य के लिए खपा दिया किशोर अवस्था से लेकर के जीवन के अंत तक सरीर ने जब तक साथ दिया वे जीए देश के लिए देश वासियों के लिए उसलों के लिए सामान्य मानवी के अर्मानों के लिए और उस काल में राजनिती की जीवन में जब राजनिती की मुख्धारा के निकट परती कोई अन्य विचार या विवस्ता दूर दूर तक नजर नहीं आती थी इतना ही नहीं देश का एक लंबा कालखन सार्वजिनिक जीवन में खास करके राजनितीक जीवन में छुआ छूत का कालखन रहा अपमानित होने के पल पल प्रयास होते थे जेलना पड़ता था उपेशा, उपास, अपमान इन सारी मुसीबतों से बीच से एक विचार के प्रति प्रति बद्धता के कारण राश्ट प्रति पूर्ण समर्पण होने के कारण सुन्ने में से सुरुष्टी का निर्बान कैसा होता है उसे करने वालों में एक महापुरुष अटली विहरी वाजबाई अग्रिम पंक्ती में उनका नाम है इतना लंबा कालखंड विपक्ष में रहना और विचार की धार को कहीं खोट नहीं आने देना लोकतंत्र के मुल्भुद चिंतर को पूरणतया समर्पित रहते हुए संसदिय लोकतंत्र की हर परंपरा का गवरवगान करते हुए जन सामाजने के लिए आवाज बन करके जीना और जब अवसर आया तो जीवन को उन सपनों को पूरा करने के लिए लगा देजा पूरा करते हुए और अटल जीने भी उसे वैज्ञानिकों को समर्पित किया था लेकिन ग्यारा मै को अनुपरिक्षन के बाद सारे विश्वने प्रतिबन लगा दिये सेंक्षन लग गए बहुत बड़ी दुनिया हिंदुस्तान के खिलाफ हो गए उस समय के धिल्दुस्तान के हालात में किसी का भी रुक जाना ठैर जाना जुक जाना स्वाभाविक था लेकिन यह अटल थे 11 मै को पराक्रम अगर वैज्ञानी को अगता तो 13 मै को दुबारा उन्होंने अनुपरिक्षन करकर के विश्व को चुनोती दी थी कि भारत अटल है भारत जुकने वाला नहीं है और यही सामर्थ होता है जो विश्व के अंदर भारत के अपने एक पहचान प्रस्थापित करता है आज उत्राखंड हो 36 गड़ हो जारखंड हो उन तीनों राज्जों ने राज्ज पुनरचना कैसे होती है राज्जों के बीच में विभाजन कैसे होता है किसी भी प्रकार की कटुता के बीना व्यवस्थाओं के अंदर अपरा तफरी के बीना एक उत्तम तरीके से राज्जनितिक मर्यादाओं के बीच सब को साथ लेकर के निर्णे करने की प्रक्रिया और आज देश नतीजे देख रहा है कि तीनों राज्जे अपने बल्बूते पर राष्ट की विकास यात्रा को आगे बढ़ाने में बहुत बड़ी भूमिक आदा कर रहे हैं बाजपाई जी के दिर्ग दर्ष्टा नितृत्व और कर्तृत्व का ही प्रणाम था कि हमें हमारे सामने इन तीन राज्जों को हम पनप्ते देख रहे हैं बिना कोई संगर्ष के बिना कोई कटुता के ये चीजे चल रही है छुवाचूत के सिकार अटल जी की सरकार बनी तेरा दिन चली कोई सांथ आने को तयार नहीं था कोई भी राजनीती से डिग जाता हिल जाता रास्ता छोड़ देता लेकिन उन्हें अपने आप पर भरोसा था देश के जन सामाने पर भरोसा था देश की आशा आकांख्षाओं की अपेख्षाओं की जो नबस थी जिस पर रुके पूरी ताकत से सबको साथ लेकर के चलने की प्रक्रिया को प्रारब हुआ और आज देश उन दो दिशा में लोकतंत्र को मजबूत बना रहा हैं जहां कुछ दल एक जगा पर इखटे हुए हैं कुछ दल दूसरी जगा पर इखटे हुए हैं लेकिन इसको सफलता पुरुवक पार करने का काम वाजपाई जी के दिर्ग दरश्टी के कारण हुआ था अंतर राष्टे मंच पर हंदुस्तान कश्मीर को लेकर के जवाब देता रहता था हर बार कश्मीर को लेकर के भारत को घेर लिया जाता था यह वाजपाई जी की दिर्ग दरश्टी थी विदेश मंत्री के रूप में काफी अनुभव था विदेश के विश्योंप और पार कुसलता पूरवक विश्व के पूरे नेरेटिव को बदल दिया कि कश्मीर चर्चा किछा हट गया आतंगबाद चर्चा के केंद्र में आ गया और विश्व को कौन आतंगबाद के साथ है कौन आतंगबाद के सामने है इस प्रकार चे दुनिया को दो हिस्सों में सफलता प पुद्धे पर भारत के साथ लाने के लिए वो सबलता प्रोग आगे पड़े। अंगिनत गुड गवर्नस की बात हो, नेतृत्व की बात हो, डल को आगे भड़ाने की बात हो, अंगिनत काम वाजपाईजी ने किये। जिनको उनके साथ रहे करके चलने का मोका मिला है, कायर करने का मोका मिला है, उनके लिए खालीपन बहुत बड़ा है, लिकिन उनका पुन्यस मनल करते हुए, पल-पल जिस प्रकार से वो जीए हैं, उसे जी करके, हम उने आने वाले अपने कायरकाल के दर्व्यान, हमें इस्वर ने जितनी भी जिन्दगी दी है उस जिन्दगी को, उन सपनों को पूरा करने के लिए आहूत करने के लिए प्रेणा मिलती रहे, और हम उसको करें, यही सबसे बड़ी सरद्धांजली होगी, कोई कल्पना कर सकता है, आज हिद्धुस्तान में और जिस प्रकार की दुनिया है, दस साल तक जो महापुरुष राजनीती मंच पर कहीं नजर नहीं आए, राजनीती मंच की चर्चा में कहीं न हो, पूरी तरह अलीप्त, दस साल सार्वजरी जीवन में बहुत बड़े होते हैं, दस साल तक एक गुमनाम अवस्ता की जिन्दिकी बाद, उस व्यक्ति की बिदाय को जिस प्रकार से देश ने सरद्धा दी, जो सम्मान दिया, शायद ही कोई ऐसी घटा की कलपना भी कर सकता है, कि दस साल के इतने बड़े अंत्राल के बाद भी, लोगों के दीलों पे इसी प्रकार से चाहे रहना, यह अपने आप में, उनकी जिन्दगी का जीता जाकता सबूत है, मैं सरद्धे अटल जी को, सरद्धान जी देने के लिए, सब्दों के सहारे, ज़्यादा कुछ कहनी पाहूंगा, लेकिन कल, एशियन गेम्स में, जब हिंदुस्तान का एक बेटा, 24-35 साल का बेटा, बजरंग पुनिया, गोल मेडल जीतता है, भारत को पहला गोल मेडल मिलता है, और मैं मानता हूं साइज, बजरंग पुनिया ने कभी अटल जी को देखा नहीं होगा, कभी मिलना का तो सवाल नहीं उठता है, और जब अटल जी सक्रिये थे, तब बजरंग की उमर, 10-12 साल रही होगी, वो गोल मेडल जीतने के बाद कहता है, मैंने आज कहीं पढ़ा, कि मेरा इगोल मेडल, मैं आटल जी को समर्पित करता हूँ, मैं समझता हूँ, इस से बड़ी जिन्दगी की उँचाई और सफलता कोई हो नहीं सकती है, जो आने वाली पीडियों को भी, प्रिणा दे रही हैं, ऐसे इस महापुरुस को, सद्धा पुर्वक नमन करते हुए, मैं मेरी वाली को विराम देता हूँ, बहुत आभार आदरणिय प्रधान मंत्री जी, आपने कई प्रेरक यादों को जीवन तकिया,